So good morning guys और current affairs के रिवीजन वाले सेशन में सबसे पहले हम पुराने महीने के current affairs का रिवीजन करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न देखिए क्या है, वर्ल्ड किडनी डे ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 march को। एक्चुअल में march के दूसरे गुरुवार को ये मनाया जाता है। इस बार हमने 11 march को इसको मनाया। इसकी थीम थी living well with kidney disease. बताइए किसे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? फिर से फिर से चार सालों के लिए चुन लिया गया थॉमस बक को। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लॉजेन स्विट्जरलैंड में। और यूनाइटेड नेशन के बाह्य ऑडिटर, एक्सटर्नल ऑडिटर समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? यह हमारे चौदहवें नंबर के कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं। नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी का दर्जा मिला था तो जम्मू कश्मीर के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे ये। फिर बताइए किसे 2021 फीफा अवार्ड से सम्मानित किया गया? फिर बताइए किसे 2021 के एफ I A F award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अमिताभ बच्चन को। एफ I A F मतलब होता है federation international des archives de film. फिर बताइए डस्ट लिक नाम का जो अभ्यास है भारत और किस देश के बीच में हुआ? उज्बेकिस्तान। और ये दूसरा संस्करण था, ये अभी उत्तराखंड में हुआ था march में। उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है, करेंसी सोम है, प्रेसिडेंट है शाउकत मिर्जियोयेव। बताइए किस बैंक ने वियर एन पे कॉन्टैक्टलेस डिवाइस को लॉन्च डिवाइस को लॉन्च किया? एक्सिस बैंक ने। एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। एमडीसी अमिताभ चौधरी है और टैगलाइन होती है बढ़ती का नाम जिंदगी। बताइए आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री का निधन हो गया था अभी, क्या नाम है उनका? हामिद बाकायको। आइवरी कोस्ट की देखो कैपिटल यामुसोक्रो और प्रेसिडेंट इसके कौन है? एलेसेन ओटारा। और अभी कोवैक्स योजना के तहत मुफ्त कोविड कोविड टीकों को मुफ्त कोविड टीकों का बैच प्राप्त करने वाला यह दूसरा देश बना था, पहला घाना था। भारत के मुख्य सांख्यिकीविद चीफ स्टैटिस्टिशियन ऑफ इंडिया के रूप में किसे नियुक्त किया गया? जीपी सामंत को। और स्टैटिस्टिक्स से याद रखो दो डे, एक तो नेशनल स्टैटिस्टिक डे होता है 29 जून को, एक वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे होता है, विश्व सांख्यिकी दिवस होता है कब? 20 अक्टूबर को। यह हर पाँच साल में एक बार होता है। अब बताइए किसने Ibrahim prize for achievement in African leadership 2020 prize जीता? तो आंसर होगा महामदो इस्सोफू। ये नाइजर के प्रेसिडेंट हैं, लेकिन अप्रैल में ये इस्तीफा दे देंगे और उनके बाद जो नए प्रेसिडेंट होंगे वो है मोहम्मद बेजोम। नाइजर की कैपिटल नियामी है। अब बताइए मैटी यानी कि ministry of electronics and information technology के द्वारा जारी डिजिटल पेमेंट स्कोर कार्ड की सूची में लगातार तीन महीनों तक कौन सा बैंक टॉप पर रहा? State bank of India. बढ़ते आगे।
और हाँ गाइज, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर अनअकैडमी पर आपके लिए ला रहे हैं कुछ टॉप एंड अल्टीमेट बैचेस। तो अनअकैडमी का हर बैच कंडक्ट किया जाता है आपकी बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सभी बैचेस आपको मिलेंगे अनअकैडमी पर, जहां पर आप अपने फेवरेट teacher के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। तो अनअकैडमी की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क का डाउट फीचर के द्वारा teacher से अपने डाउट भी क्लियर करा सकते हैं। आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। तो अनअकैडमी पर टोटल 12 प्लस लैंग्वेजेस में क्लासेस कंडक्ट होती है। आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं, आप अपनी teacher के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं। ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही Subscription के साथ। तो आप आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए। देखिए, अगर आप मेरा कोड जो है CRACKEXAM10 उसे यूज़ करेंगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। और आपको सभी बैचेस की लिंक और Subscription ये सब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है किस राज्य ने मनरेगा के तहत कार्य दिवसों की संख्या को 100 से बढ़ाकर 150 दिनों तक कर दिया? तो आंसर होगा उत्तराखंड सरकार ने। बताइए किसने हिमाचल प्रदेश का पहला ऑनलाइन युवा रेडियो स्टेशन अभी लॉन्च किया? तो वहाँ के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने। फिर बताइए किस राज्य या यूनियन टेरिटरी के गुच्छी मशरूम को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। इससे पहले जम्मू कश्मीर के एक और प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है, बताओ कौन सा? कश्मीरी केसर। अच्छा, एलआईसी के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सिद्धार्थ मोहंती को। एलआईसी के अध्यक्ष एम आर कुमार हैं। वैसे इसके चार मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं, एक तो ये सिद्धार्थ मोहंती हैं, बाकी तीन कौन है? विपिन आनंद, मुकेश कुमार और राजकुमार। फिर बताइए आयुष्मान भारत महात्मा गांधी स्वास्थ्य बीमा योजना ये शुरू की Rajasthan की सरकार ने। और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2020 में कौन सा देश टॉप पे रहा? तो आंसर होगा यूएसए। भारत इसमें चौथे स्थान पर रहा था और सैन्य ताकत के आधार पर ये इंडेक्स, ये रैंकिंग बताई गई थी। अच्छा, सुंदरम फाइनेंस के मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा राजीव लोचन को। और विश्व के टॉप 300 सहकारी संस्थाओं में टॉप पर रहा कौन सा? इफ्को। इफ्को यानी कि Indian farmers fertiliser cooperative limited. बताइए किस बैंक के द्वारा इंस्टा एफएक्स ये लॉन्च किया गया था? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक। अच्छा, किस पेमेंट बैंक ने ग्राहकों को धोखाधड़ी से बचाने के लिए सेफ पे को शुरू किया? एयरटेल पेमेंट बैंक ने, जिसके सीईओ अनुब्रत विश्वास हैं। बढ़ते हैं आगे।
चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, कोलकाता हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बन गए? तो आंसर होगा राजेश बिंदल। बताइए लिविंग माउंटेन नाम की बुक के लेखक कौन है? अमिताभ घोष हैं। अमिताभ घोष ये वही हैं जिनको 2018 में चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था और ये पहले अंग्रेजी लेखक बने थे ये पुरस्कार प्राप्त करने वाले। अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट ऑस्कर 2021 जो कि इसका नाइन्टी थर्ड एडिशन था, उसमें किससे बेस्ट फिल्म चुना गया? आंसर होगा नोमैडलैंड को। और इसमें बेस्ट एक्टर चुने गए एंथोनी हॉपकिंस को द फादर मूवी के लिए, और बेस्ट एक्ट्रेस रही है फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड नोमैडलैंड मूवी के लिए, और best director Chloe Zhao Nomadland movie के लिए। और एक बार फिर से आप सभी को याद दिला दूं, ऑस्कर के ऊपर मैंने एक छोटा सा डेडिकेटेड ऑडियो बना दिया है, अगर वो आपने अभी तक नहीं सुना है तो सुन लीजिएगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें ऑस्कर 2021 में और ऑस्कर 2020 के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे मैंने वहाँ पे डिस्कस कर दिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं आपके एग्जाम में 2021 के ऑस्कर से ही प्रश्न पूछ लिया जाए, 2020 वाला पूछ लिया तो, तो वो एक बार सुन ज़रूर लेना। अच्छा, फिर बताइए आरबीआई के अनुसार बैंकों के एमडी सीईओ या फिर फुल टाइम डायरेक्टर का अधिकतम अब कार्यकाल कितना होगा? 15 साल के लिए रह सकते हैं अब, और ये लागू हो जाएगा 1 अक्टूबर 2021 से। बताइए किस देश ने अपने पहले मंगल रोवर का नाम झूरोंग रखा है? चाइना ने, और ये रोवर अभी भेजा गया है तियानवेन वन के साथ में। अच्छा, किस खिलाड़ी ने पीएम केयर्स फंड में पचास हज़ार डॉलर कोविड के लिए डोनेट किए? तो ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज हैं ये, नाम है इनका पैट कमिंस, आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए खेलते हैं। बताइए मारुति सुजुकी के पूर्व मैनेजिंग डायरेक्टर का निधन हो गया, नाम बताइए उनका। जगदीश खट्टर उनका नाम था। और बताइए किसने बारहवीं बार बार्सिलोना ओपन टाइटल जीता? राफेल नडाल ने जीता है, स्पेन के टेनिस के टेनिस प्लेयर हैं ये। और तीरंदाजी विश्व कप 2021 स्टेज वन में किस देश की महिला रिकर्व टीम ने गोल्ड मेडल जीता? तो भारत की टीम ने मैक्सिको को हराकर गोल्ड जीता है। और ये तीरंदाजी विश्व कप 2021 हुआ था अभी ग्वाटेमाला में। फिर बताइए किस देश के पाठ्यक्रम में महाभारत और रामायण को शामिल किया गया, पढ़ाया जाएगा वहाँ पे? तो सऊदी अरब में। सऊदी अरब की कैपिटल रियाद है, जहाँ पे 2020 में जी ट्वेंटी समिट हुआ था। फिर बताइए अभी खबरों में रहा स्टरलाइट कॉपर स्मेल्टर प्लांट, ये किस राज्य में है? ये तमिलनाडु में है, और इसे चार महीनों के लिए ऑक्सीजन बनाने के लिए खोल दिया गया। पता है ना ऑक्सीजन की कमी आ गई है बहुत भारत में, कोविड नाइन्टीन के केसेज जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं। फिर बताइए गोल्डमैन सैक्स ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया? 10.5 परसेंट रहने का। बढ़ते हैं आगे, चलिए स्टैटिक क्वेश्चंस देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है? स्वाधीनता पुरस्कार किस देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? तो आंसर होगा बांग्लादेश का। अच्छा, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कुआलालंपुर मलेशिया में है। इसके प्रेसिडेंट हैं पॉल एरिक। अभी आपको याद होगा badminton world federation Swiss open super 300 में मेन सिंगल टाइटल किसने जीता था? विक्टर एक्सेलसेन ने, जो कि डेनमार्क के प्लेयर है। और वुमेन सिंगल टाइटल जीता था कैरोलिन मारिन ने, जो कि स्पेन की प्लेयर है। और इसमें हमारी जो पीवी सिंधु है उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। फिर बताइए सुपर 75 स्कॉलरशिप योजना को किस राज्य या यूनियन टेरिटरी ने शुरू किया? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 जो आया था उसमें भारत की रैंक क्या थी? भारत 121वें नंबर पे था। टॉप पे कौन सा देश था याद है? सिंगापुर था। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन कौन बन गए? तीरथ सिंह रावत बन गए। अच्छा बताइए नागरिक प्रदर्शन सूचकांक 2020 में टॉप पे कौन रहा? तो देखो इसमें दो कैटेगरी है। 10 लाख से ज़्यादा आबादी की बात करेंगे तो इंदौर टॉप पे रहा, 10 लाख से कम आबादी की बात करेंगे तो न्यू दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, इसको अंग्रेजी में बोलेंगे म्यूनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स। बताइए फिलीपींस की कैपिटल क्या है? मनीला है। और यहाँ पे आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर भी मिलेगा। देखो फिलीपींस की करेंसी पीसो है, प्रेसिडेंट है रोड्रिगो दुतर्ते। यहाँ पे भारतीय राजदूत एम्बेसडर हैं शंभू एस कुमारन। बताइए विश्व का पहला प्लेटिपस अभ्यारण्य ये कहाँ पे शुरू हुआ? ऑस्ट्रेलिया में। और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है, जिसके अध्यक्ष वॉल्कन बोजकिर है। आपको याद होगा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। और 2023 तक आपका जो रेलवे है ये पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड भी हो जाएगा। अच्छा ट्राइफेड, ट्राइफेड के एमडीसी मैनेजिंग डायरेक्टर आपसे पूछे हैं, प्रवीर कृष्ण है। ट्राइफेड का फुल फॉर्म भी याद होना चाहिए, tribal cooperative marketing development federation of India. बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए इंपॉर्टेंट डेज की बात करते हैं। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया? 3 मार्च को, जिसकी थीम थी forest and livelihood sustaining people and planet. World hearing day कब मनाया? तो ये भी 3 मार्च को मनाया था। इसकी क्या थीम थी? Hearing care for all, screen rehabilitate communicate. फिर बताइए वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे, ये 1 मार्च को मनाया था, जिसकी थीम थी strong civil protection to preserve the national economy. बताइए जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया गया? 1 मार्च को। थीम थी इसकी एंड इनइक्वालिटीज। अच्छा बताइए नेशनल साइंस डे कब मनाया? तो ये हम मनाते हैं 28 फरवरी को। और इसकी क्या थीम थी? Future of science and technology and innovation, impact on education skills and work. फिर बताइए अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे, ये कब मनाया? 21 फरवरी को मनाया। और राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया? नेशनल वुमेन्स डे 13 फरवरी को मनाया।
और वर्ल्ड रेडियो डे ये भी हमने तेरह फरवरी को ही मनाया है। इसकी थीम थी न्यू वर्ल्ड न्यू रेडियो। और राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस ये बारह फरवरी को हमने मनाया। और विश्व दलहन दिवस कब मनाया? तो आंसर होगा दस फरवरी को, जिसकी थीम थी nutrition seeds for a sustaining future. तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर ज़रूर करना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाइए और देखिए कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पाते हैं। बाकी हम इनको कल सॉल्व करते हैं। ये रहे क्वेश्चन आपके सामने।